नमस्कार वानकम सासरीयकाल कवड़ी टो यू आल वीवो प्रो कवड़ी में आज भी दो मैच हैं और आज हमारा फोकस रहने वाला है चार टीमों पर पर एक टीम पर दो टीमों पर ज्यादा तुकि एक है डिफेंडिंग चेंपियन और एक है तीन बार की चेंपियन एक ने अ सबसे पहले पॉइंट स्टेबल देख लीजिए प्रभू क्या खलवली मची हुई है पटना पाइरिट्स सरे फहरिस्त हैं जैसे संजेवेनर जी कहते हैं उनका मुकाबला है नमबर ग्यारा पे चल रही पटना पुनेरी पटकन से पीपी बनाम पीपी दबंग दिल्ली तरफ आधा दिल बिंगॉल की तरफ क्योंकि वो मिस्टर बैनर जी है आपका दिल कहां है पॉइंट स्टेबल देखिए नीचे से पढ़ना शुरू कीजिए आप यहां देखिए मैं यहां देखता हूं अपने सामने यह नीचे मेरी स्क्रीन है बिंगॉल वारियस पुनेरी चड़ रही है हम उपर चलिए मैचिस की चर्चा करते हैं आज दबंग दिली के कोच सहाब क्रिशन कुमार हुड़ा सहाब का जन्म दिन है बहुत-बहुत मुवारका एक बार फिर से आपको बदाई क्रिशन कुमार हुड़ा सहाब हर्याना के कोच रहे हर्याना की कबड़ी को नैशनल्स में अर्से बाद पट्री पर लाने का श्रेय उड़्डा साहब को जाता है दिली को प्लेओफ में लाने का फाइनल खिल्वाने का श्रेय उड़्डा सहाब को जाता है आज बुल्स के कोच रनदीर सिंग सिरावत सबसे पहले बात दिल्ली की पिछली बार के फाइनलिस्ट पर अब दिल्ली दूर नहीं है प्रभू इन से पांच मैच पांच मैच बाकी हैं 57 पॉइंट हैं दो जीत लिए तो दाखिला पक्का क्योंकि दो जीत के आप जाएंगे 67 पर सड़ सड़ के साथ आप क्वालिफाई हो जाने चाहिए पिछले सीजन में बेंगलूरू बुल्स के 64 पॉइंट थे और वो क्वालिफाई हो गए थे इस बार गणित थोड़ा ज्यादा जकल है पर 67 के साथ आप अपने जीत पक्की मान सकते हैं खेलना किसके साथ है ये जो टी दिल्ली ने पहले मुकाबला जीता है इस सीजन में यानि एक मनोविग्यानिक लाव उनके पास है तामिल टाई वाला के साथ दिल्ली का पिछला मुकाबला टाई हुआ था तो यानि पांचों ऐसी टीमों के साथ दिल्ली को भी खेलना है जिनसे वो इस सीजन में हारे नहीं तो स्थिती दिल्ली की सुखद है परिशानी कहा है प्रभू यहां है कितना गणित किया देखो मैंने इतना स्कूल में पड़ा होता तो आज शायद IAT क्लियर कर गया होता या नहीं मेरा मैथ बहुत ही अवरिज था गत विजेता बेंगॉल वारियर्स डिफेंडिंग चैंपि कितने बने 20 पॉइंट 44 अभी हैं जोड दीजिये बन गए 64 पिछली बार बुल्स 64 पॉइंट लेके क्वालिफाई हो गए थे लेकिन जैसे प्री मेडिकल टेस्ट में हर साल कट ओफ उपर नीचे जाती रहती है यहां भी कट ओफ उपर नीचे जा सकती है हो सकता है इस बार 60 वाली टीम कॉलिफाई कर जाए हो सकता है इस बार 65 वाली भी ना करे क्योंकि पॉइंट स्टेवल निखाया था ना मैंने आपको कितना कड़ा मुकाबला है और उसके बाद स्कोर डिफरेंस वो तो प्रभू एक अलग ही दास्तान है उस पे तो ग्रंत लिखेंगे हम कभी नगभी अपने वीडियोस में तो आज अगर बंगॉल हारी उसके बाद की सूरत भी देख लीजिए यानि आज हारे और अगले तीन मैच जीते तो मैक्सिमम बनेंगे आपके 59 उसके साथ प्रभू सीजन आठ में क्वालिफाई करना बड़ा कठिन है उतना ही मुश्किल है इतना पंजाबियों के सामने सरसों के साग की प्लेट रखी हो और वो खाली ना हो बंगॉल चारो मैच जीते तो भी क्वालिफाई कर जाएं तो गनीमत है आज अगर नहीं जीते ताई भी हुआ तो मैक्सिमम 61 आज अगर हारे तो मैक्सिमम 59 यानि डिफेंडिंग चैंपिय हर एक मैच जीतना जरूरी है और फिर दुआएं करनी है प्रार्थनाएं करनी है लेकिन अगर आज हार गए प्रभू तो प्ले आफ की लिए जो दाखिला है वो आपके लिए लगभग बंद हो जाएगा जीत का सूतर जल्दी से बताता हूँ बंगॉल का सूतर हमेशा मनिं मनिंदर अगर टीम में नहीं है मैट पर नहीं है तो उन्हें जल्दी रिवाइब करवाना है और मनिंदर को रोकने के लिए जीत का सूतर है दिल्ली के लेफ्ट कॉनर आफी चाहता हूँ जुगिंदर भाई के हाथ में क्योंकि वहीं मनिंदर सबसे जादा बोनस करने के ट् तो उन्हों ने अगर अज अच्छा खेला मनिंदर को रोका दिल्ली यकीनी तौर पे जीतेगी अगले मैच में आईए कि दूसरा मैच किसका है पीपी बनाम पीपी पटना पाइरेट्स बनाम पुनेरी पल्टन यह देखिए नाच चल रहा है क्योंकि पहले ही आपके पास 65 पॉइंट हो गई है प्रभू आज जीते तो 70 पॉइंट के साथ पाटी शुरू पुनेरी पल्टन फिलहाल 11 स्थान पर है जीती तो 9 स्थान पर आएगी स्थिती उनकी बुरी नहीं है मैं बताता हूं क्यों पटना के लल्ला का मचाएंगे भाई हल्ला क्योंकि 5 मैच बाकी 65 पॉइंट पहले ही जेब में हैं आज जीते 70 पॉइंट 200 परसेंट खेलेंगे प्ले आउफ मैं कोरे कागोस पर लिखके दे सकता हूं आपको लेकिन उनका लक्ष्य है बड़ा सिरफ क्वालिफाई नहीं होना है नंबर एक या नंबर दो रहना है क्यों क्योंकि जो टीम प पहले क्वालिफाईर खेलना है जो कि एक तरह से क्वाटर फाइनल है तो पटना आज जीते यकीनी तोर पे प्ले आउफ लेकिन कोशिश उनकी होगी सारे मैचेस जीते हैं ताकि नंबर एक और नंबर दो की जगा पक्की रहे पुनेरी पल्टन पे आईए पुनेरी पल्ट गनित क्या बनता है साथ में से पांच मैच जीत लिए तो आपके हो जाएंगे 67 पॉइंट यानि कि चार जीत के साथ आप रहेंगे जोखिम में पांच जीतने हैं आपने खेलना किसके साथ है पटना से तमिल तलाइवास से जैपुर से और हर्याना से ये चारों टीमें पहल पहले हरा चुकी है यानि इन तीनों को तो आप दुबारा से हराने के कोशिश करें लेकिन पटना तमिल जैपुर हर्याना में से भी दो मैचिज आपको जीतने पड़ेंगे एक चीज मैं भूल गया पटना में किस से खेलना है ब्रोगू हर्याना पुने तेलगू और बुल प्रोगू है अच्छी बात यह है कि उनके पास साथ मैच हैं साथ में से पांच जीतने हैं स्ट्राइक रेट उनका अच्छा होना चाहिए तो प्ले आफ में जाएंगे जीत का सूत्र जल्दी जल्दी से पटना पाइरेट्स में एक खिलाडी के पास सूत्र कैसे हो सकता है रेटर्स की तिकडी खेल रही है SPG, सेक्योरिटी, सचिन परशांत, गुमान सिंग, SPG ये तीनों लगातार अच्छा कर रहे हैं डिफेंस में अगर सुनील नहीं चले तो शादलू शादलू नहीं चले तो आपके नीरज नीरज नहीं चले तो साजिन चंदर शेकर और 55 जर जीत का सूत्र खिलाडी नहीं कोच खोद हैं वो जैसे शारुक खान ने कहा था ना कि हमला दूसरी टीम के गोल पर नहीं उनके दिमाग पर करो तो आज अगर विरोधी को जीतना है तो ये दोनों कोचिस के बीच की जंग है राम महर सिंग साहब हैं कोच अग्रेसिव अक्र अंदर से ऐसी आवाज आ रही है कि शायद अनूप अब राहुल को रिवील करें शायद मुझे ऐसा लग रहा है हाला कि टीम अच्छा जा रही है लेकिन अब सर्प्राइज देने का वक्त आ चुका है और अनूप ने मुझे पहले एक इंटर्व्यू में कहा था कि राहुल को बड़े मैचों में उतारेंगे वो इंटर्व्यू मिरे प्लेय लिस्ट में आपको मिल जाएगा देखिएगा राहुल के साथ भी मैंने इंटर्व्यू किया था वो मेरे इंस्टा प्रॉफाइल में है आई सुनील तने जावेरा है इंस्टा है वहाँ जाईए देखिए उसको मैं यूट्यूब पे भी डालूँगा तो ये हैं दोस्तो आज के जीत के सूत्र आज के सुनील के सूत्र और आज पॉइंट स्टेबल में क्या स्थिती रहेगी टीमों की जीत और हार के बाद रिपीट करता हूँ पटना जीते 200% प्ले आफ खेलेंगे बिंगौल हारे तो प्ले आफ का रास्ता मेरे लिए प्रेक्टिकली उनके लिए बंद हो जाएगा मैथेमेटिशन भले ही उनको चांस देते रहें लेकिन आज जीत के बाद बिंगौल फिर प्ले आफ में जाएं तो बड़ी हैरानी होगी हो सकता है ऐसी कुछ थिती उत्पन हो जाए इन दोनों टीमों का भविश्यर आज के मैचिस पर काफी हद तक तै करता है हाला कि पटना के पास अभी बहुत सारे मैचिस बाकी है आप लोगों के क्या विचार है क्या सुझाव है आज कौन सी टीम जीतने वाली है क्या प्रेडिक्शन है बताईए नीचे कमेंट्स में और आपके सवाल मुझे मिल रहे हैं ट्विटर पर हैश्टाग आस्क सुनील और मेरी मेरा ट्विटर हैंडल भी और इस्टा हैंडल भी सेम है आई सुनील तनेजा ट्विटर पर सवाल पूछिए बहुत जल्दी एक Q&A Question and Answer सेशन करेंगे इजाज़त दीजिए मुझे फिलहाल इसी तरह से प्यार बना रहे समवाद बना रहे जैहन